हलो दोस्तों, 1754 में मुगल सामराज के एक वजीर गाजी उद्दीन फिरोज जंग की एहमियत और वर्चस सो कहीं अधिक बढ़ चुका था ना सिर्फ वो शाशन व्यवस्था को नियंद्रित करने लगा था बल्कि वो शाशक निर्माता की भूमिका में आ चुका था और इसी क्रम में अहमद शाश यानि अपने ही सासक को वो गद्दी से हटा देता है और ना सिर्फ हटा देता है बल्कि उसकी हत्या भी करवा देता है एक बार फिर 1754 में मुगल सामराज की गद्दी खाली हो चुकी थी और इस पे गाजियुद्दीन फिरोज जंग ने स्थापित किया जहांदर्सा के पूत्र आलमगेरदुती को 1754 में आलमगेरदुती को मुगल सामराज की सत्ता तो हासिल हो जाती है दोस्तों लेकिन 55 वर्स के आलमगेरदुती को शाषन का कोई भी पूरवनभव नहीं था लिहाजा शाषन वर्स था पूरी तरीके से गाजियुद्दीन फिरोज जंग के हाथों में ही रहती है जो वो चाहता भी था और गाजियुद्दीन फिरोज जंग अपने हिसाब से मुगल सामराज की सत्ता को चला रहा था दोसरी तरफ मराठों का प्रभाव भी बहुत बढ़ चुका था और अब वो भी धीरे धीरे मुगल सामराज के लिए खत्रा होते जा रहे थे इसी को नियंतरित करने के लिए आलम गिर्दुती ने एक स्वतंत निर्णा लिया कि उसने फ्रेंच इस्ट इंडिया कंपनी से मराठों को नियंतरित करने के लिए मदद मांगी हाला कि इसमें आलम गिर्दुती किसी भी तरीके से सफल नहीं हो पाया और मराठों का वर्चस बढ़ता रहा 1757 की एक प्रमुग घटना आती है सामने प्लासी का युद्ध दोस्तों इस युद्ध ने हिंदुस्तान में अंग्रेजों की नीव को मजबूत किया और अंग्रेजों की इस्थापना का क्रम आरंभ हो गया यानि हिंदुस्तान में अंग्रेजों का अगर सही मायने में इस्थापना का क्रम देखें तो प्लासी का युद्ध उसका आरंभ माना जाता है तो यहां से अंग्रेजों का भी प्रभाव आरंभ हो जाता है दोस्तो आलमगीर ने गाजियूद दिन फिरो जंग से उपके एक सड्यंत रचा उसे हटाने का लेकिन इससे पहले की आलमगीर उसे सफल बना पाता गाजियूद दिन को सड्यंत की भनक लग गई और उसने आलमगीर यानी मुगल सामराजी के शाशक को ही गद्धी से हटा दिया और उसकी हत्या करवा दी साथ ही उसका सव यमुना में फिकवा दिया दोस्तों इसके बाद गाजी उद्दिन फिरोज जंग ने अपने प्रभाव का पूरा उप्योग किया और आलमगीर दुती के ही पुतर ली गोहर को शाह आलम की उपादी के साथ गद्धी पर बिठा दिया लेकिन मुगल सामराजी की सत्ता अपने ही हाथों में रखी तो दोस्तों ये कहानी थी आलमगीर दुतिय की नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे अली गोहर या शाह आलम के बारे में बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों